एक और जहाँ केंद्र सरकार देश में यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू करने की तैयारी कर रही है, वहीं दूसरी ओर इसका विरोध थमने का नाम नहीं ले रहा है। कई विपक्षी पार्टियाँ यूनिफॉर्म सिविल कोड का विरोध तो कर ही रही हैं, तो अब जूना अखाड़ा के महामंडलेश्वर स्वामी यति नरसिंहानंद गिरी ने इसे नौटंकी बताया है। उन्होंने कहा कि यह सिर्फ एक चुनावी प्रोपेगेंडा है। जूना अखाड़े के महामंडलेश्वर यति नरसिंहानंद ने कहा कि देश में चल रहा यूनिफॉर्म सिविल कोड मेरे हिसाब से नौटंकी है। चुनाव के समय भाजपा का एक ही मुद्दा होता है, देश में हिंदुओं को बहकाने का। यूनिफॉर्म सिविल कोड सिर्फ एक चुनावी मुद्दा है, ये एक प्रोपेगेंडा है जिससे भाजपा चुनाव में वोट बटोर सके। यति नरसिंहानंद ने कहा कि मोदी सरकार में तो UCC लागू होना नामुमकिन है, मगर अब देखना होगा कि उत्तराखंड के मुख्यमंत्री में कितना दम है और क्या वो देवभूमि में UCC लागू कर पाएंगे।
मैं इसे एक राजनीतिक नौटंकी के रूप में देख रहा हूँ। नौ साल हो गए मोदी सरकार को, नौ साल बाद इन्हें होश आया है, UCC की बात कर रहे हैं। पहले तो बताएं, इन्होंने सीएए पे पूरा देश जो है गृह युद्ध की आग में झोंक दिया था, उस सीएए का क्या हुआ, एनआरसी का क्या हुआ? आज मोदी सरकार में, किसी भी सरकार में ये केवल पसमांदा पसमांदा करते रहे, मुसलमानों का तृप्तिकरण, तुष्टिकरण, संतुष्टिकरण करते रहे, लेकिन चुनाव के टाइम इनके पास एक ही मुद्दा होता है और ये आते हैं फिर हिंदूवाद पर। ये हिंदुओं का दुर्भाग्य है कि हिंदू फिर इनसे मूर्ख बन जाते हैं। UCC इस देश में आनी नहीं है, आप इस बात को लिख के रखिए। दो हज़ार उनतीस, दो हज़ार उनतीस में bharat का प्रधानमंत्री मुसलमान बनेगा। धीरे धीरे शरीयत इस देश में अब लागू होने वाली है, यहाँ कोई UCC आने वाली नहीं है। और उत्तराखंड सरकार की जहाँ तक बात है, सरकार में मुख्यमंत्री अगर दम दिखाएं तो ये हो भी सकता है, लेकिन पहले UCC से पहले जो काम होना चाहिए वो है जनसंख्या नियंत्रण कानून आना चाहिए था। हालांकि आज भी उस कानून के आने का कोई फ़ायदा अब रहा नहीं, क्योंकि जिनके लिए ये कानून आना चाहिए था उनकी जनसंख्या बहुत ज़्यादा हो गई है, लेकिन फिर भी वो कानून आए तो ज़्यादा ज़रूरी है। UCC और UCC से हिंदुओं को कोई फ़ायदा भी नहीं है। एक हिंदुओं को केवल एक सेटिस्फैक्शन मिलने वाला, वरना ये UCC में हिंदुओं के लिए क्या है ये मुझे बताया जाए। UCC से केवल हिंदुओं को मूर्ख बनाया जा रहा है, आए या ना आए इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। केवल ये एक ध्रुवीकरण जो है चुनाव चौबीस के उसमें करा जा रहा है, बाकी सरकार में दम नहीं है।
वो खबरें जो आपके काम की है।
वो खबरें जो आपके लिए जरूरी है।
हर आम और खास से जुड़े मसले,
हर मसले का सटीक विश्लेषण।
हम करते हैं सत्य का अन्वेषण। Dakhal news
आपके हक में।
आप देख रहे हैं dakhal news.